इस video में हम सीखेंगे ArticlesA & An का यूज़ करना। ए या एन का प्रयोग अपने सबसे नज़दीक या तुरंत बाद आने वाले शब्द के साथ होता है, जैसे this is an orange. इस सेंटेंस में ऑरेंज से पहले एन का यूज़ किया गया है। सेकंड सेंटेंस को देखें, this is a rotten orange. यहाँ ऑरेंज जो है वो रॉटन है और रॉटन के हिसाब से फिर ए का यूज़ किया गया है। इसी तरह नेक्स्ट सेंटेंस में she is a girl, girl के लिए अ का प्रयोग किया गया है, लेकिन she is an intelligent girl, यहाँ गर्ल से पहले इंटेलिजेंट है इसलिए हमने उसके साथ एन का यूज़ किया है। अब हम देखेंगे कि ए का प्रयोग कहाँ-कहाँ होता है। ए का प्रयोग उन शब्दों के पहले होता है जो कॉन्सोनेंट साउंड्स से शुरू होते हैं। कॉन्सोनेंट साउंड्स हैं B, C, D, F, G, H, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, T, V, W, X, Y, Z या हिंदी में व्यंजन वर्ण, मतलब क से ज्ञ तक के अक्षर। जैसे बी ए टी को हिंदी में लिखने पर बैट होगा। ब या बी एक कॉन्सोनेंट साउंड है या व्यंजन वर्ण है, इसलिए इसके पहले हम ए लगाएंगे, अ बैट। कुछ और एग्जाम्पल्स देखते हैं। बी ओ वाई बॉय, यहाँ बी के साथ हमने आ लगाया है। इसी तरह G double O D good, यहाँ जी जो है वह व्यंजन वर्ण है, इसलिए हमने उसके पहले अ या ए लगाया है। इसी तरह यूनिकॉर्न से पहले ए का यूज़ करेंगे, क्योंकि यहाँ यू का उच्चारण य की तरह हो रहा है, जो व्यंजन वर्ण है। It is a unicorn. इसी तरह यूनियन ए यूनियन होगा, क्योंकि यहाँ यू जो है वो य की तरह यूज़ हो रहा है, जो कि व्यंजन वर्ण है। इसे लिखेंगे it is a union of students.
अब हम देखेंगे कि एन का प्रयोग कैसे करते हैं। एन का प्रयोग उन शब्दों के पहले करते हैं जिनके उच्चारण वॉवेल साउंड से शुरू होते हैं। वॉवेल साउंड्स हैं ए, ई, आई, ओ, यू या हिंदी वर्ण वर्णमाला के स्वर वर्ण यानी अ से अह तक के अक्षर। जैसे ऑरेंज, इसे हिंदी में लिखने पर अ अक्षर से शुरुआत होगी इसकी। अ स्वर्ण वर्ण है, इसीलिए ऑरेंज से पहले एन लगाएँगे। An orange. This is an orange. कुछ और एग्जाम्पल्स देखते हैं। An egg, this is an egg. Editor, an editor. Mister Verma is an editor. Honest, यहाँ शब्द की शुरुआत तो एच से होती है, लेकिन इसका प्रोनाउंसिएशन जो है वो हिंदी में ऑनेस्ट होता है, इसलिए हम एन ऑनेस्ट लिखेंगे, क्योंकि यहाँ शुरुआत में उच्चारण में अ है जो एक स्वर वर्ण है। Mister Verma is an honest editor. इसी तरह honour, an honour. Meeting you is an honour to me. इसी तरह M A, an M A, M B A, an M B A, I am an M A और एम बी ए होगा। इस तरह हमने देखा कि इंग्लिश वर्ड्स को हिंदी में उनके उच्चारण के अनुसार लिखकर उनके पहले अक्षर के स्वर या व्यंजन वर्ण के अनुसार हम स्वर स्वर वर्ण के साथ एन और व्यंजन वर्ण के साथ ए का प्रयोग करते हैं। वर्ड्स जिनके पहले हम ए या एन का यूज़ करते हैं वे सिंगुलर काउंटेबल नाउन्स होते हैं। मतलब वैसे नाउन्स जिन्हें हम एक की तरह काउंट कर सकें एज वन, या उन नाउन्स के साथ जुड़े हुए एडजेक्टिव्स होते हैं, जैसे अ डॉल या एन अट्रैक्टिव डॉल।